सियासत वो जो विकास के दावे पर भी खरा उतरे और विरोधियों पर निशाना साथने में भी कारगर हो पुरवांचाल एक्सप्रेस वे क्या है आगाज ने भाजबा को ये दोनों मौके देती हैं प्रधान मंतरी मोदी ने जब सुल्तानपुर के मंच से यूपी के विकास का रोड मैप बताना शुरू किया तो पिछली सरकारों को घिरने से नहीं चुके उन्होंने परिवारवात का मुद्दा उठाया लॉइन ओर्डर की दुहाई दी और सिर्फ अपने वोट बेंक की परभा करने वालों को भी आएना दिखाया हालांकि प्रधान मंत्री के सियासी वार पर समाजवादी पार्टी ने पलटवार करने में देर नहीं की देखे ये पूरी रिपोर्ट जरूरी सुभीदाओं के अभाव में यहां लगे अनेक कारखानों में ताले लग गए एक बार फिर वही अंदाज, एक बार फिर वही जोश, एक बार फिर वैसे ही चुब तेज जुबानी हमले पीम मोदी दूपी चुनाओं को लेकर पूरी तरह से एक्टिव मोड में आ गए हैं और सुल्तानपुर से उन्होंने इसका ट्रेलर भी दिखा दिया मौका तो फुर्वांचल एक्सपेस वे के उद्गाटन का था लेकिन पीम के निशाने पर ज्यादा तर समय विपक्षी पार्टियां ही रही कौन भुल सकता है कि पहले यूपी में कितनी बिजली कटोती होती थी याद है ना कितनी बिजली कटोती होती थी कौन बुल सकता है कि यूपी में कानून व्यवस्ता की क्या हालत थी चुनाव नजदीक हैं और विपक्षी दलों पर हाजपा के बड़े निताओं के हमलों की शुद्वात हो चुकी है पी एम मोदी के टार्गेट पर सीधे सीधे अखिलेश यादो ही नज़र आए इस कारक्रम में सीअम योगी ने सिर्फ 11 मिनट का भाशन दिया उनका पूरा जोर विकास को लेकर दिखा लेकिन इशारों इशारों में वो भी पिछली सरकारों पर हमला करने से नहीं चुके पूर्वी उत्तरप्रदेश जो आजादी के बाद से विकास के बहुतिक विकास के उन माप दंडों को पूरा करने में विफल साबित हुआ था पीएम मोदी हों या सीएम योगी दोनों के निशाने पर अखिलेश यादव ही रहे इसकी वज़े ये थी कि अखिलेश लगा तार पूरवांचल एक्सपेस वे पर अपना सियासी दावा ठोक रहे है सुबह के वक्त आजमगर में पूर्व मंत्री तुर्गा प्रसाद यादव और सपा विधायर नफीस एहमद ने इस एक्सपेस वे का सांकेतिक उद्धाटन भी कर दिया था अखिलेश ने भी पौरण उनकी तस्वीरों को ट्वीट कर दिया अखिलेश ने ट्वीटर पर लिखा फीता आया लखनव से और नई दिल्ली से कैची आई सपा के काम का श्रे लेने को मची है खीचम खिचाए आशा है अब तक अकेले में बैठ कर लखनव वालों ने समाजवादी पूरवांचल एक्सपेस वे की लंबाई का आंकरा रट लिया होगा सपा बहुरंगी पुष्प वर्षा से इसका उद्गाटन करके एक रंगी सोच वालों को जवाब देगी एक तरफ अखिलेश हमलावत हैं तो दूसरी तरफ उनके नए नए सहयोगी बने ओम प्रकाश राजभर ने भी हमले तेज कर दिये हैं कि भारती जनता पार्टी नकल्ची पार्टी है इसके पहले फाइटर बीमान आगरा एक्सप्रेस वे पर अखिलेश जी उतार चुके हैं ओध घाटन कर चुके हैं एक्सप्रेस वे बनवा करके पुर्वांचल एक्सप्रेस वे की निव अखिलेश जी नहीं रखा पुरवांचल एक्सपेसway पर लंबे समय से सियासी युद्ध चल रहा है अब इस एक्सपेसway का उध्धातन हो चुका है इस मुद्धे पर युद्ध का समय खत्म है और अब पुरवांचल की जनता को टै करना है कि उनके लिए विकास का द्वार किसने खोला है ABP गंगा के लिए प्योररी को